दोस्तों नमस्कार। आज हम जानेंगे Blood Purification के बारे में, यानी खून की सफाई। हम अपने खून को किस तरह से साफ कर सकते हैं। मार्च के महीने में 100 ग्राम kala jeera, उसको हल्का सा भून के पीस लें। 250 ग्राम Ambla पाउडर, दोनों को मिक्स करके रख लें। सुबह आधा चम्मच, रात को सोने से पहले आधा चम्मच गर्म पानी के साथ लें। इससे हमारा खून साफ हो जाएगा। फोड़े, फुंसी, दांत, खाज, खुजली कुछ भी नहीं होगा। और अगर ये नहीं कर सकते हैं तो दूसरा तरीका है, मार्च के महीने में नीम के नए पत्ते आते हैं, जिसको बोलेंगे नीम की कोपल, वो एक महीने तक खाएं। इससे भी हमारा ब्लड पूरी तरह से साफ हो जाएगा और हमें कोई भी विकार नहीं होगा। तो ये थी छोटी सी जानकारी। अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।